नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर फाइव एंड यहाँ पे हमें दिया गया है कि एक quadrilateral के चारों एंगल का जो मेजरमेंट रहता है वो रहता है सेम। मतलब यहाँ पे एक एंगल जितने डिग्री का होगा उतने ही डिग्री के उसके बाकी के थ्री एंगल्स होंगे। तो यहाँ पे मैं लेट कर लेता हूँ, let each angle of quadrilateral it is equal to x, कि मान लीजिए उस quadrilateral का जो एक एंगल है वो एक्स डिग्री का है, तो बाकी जो तीन एंगल होंगे वो भी एक्स एक्स डिग्री के ही होंगे, ठीक है। और हमें यहाँ पे पता है कि कोई भी quadrilateral होता है तो उसके चारों एंगल्स का जो मेजरमेंट होता है वो होता है 360 डिग्री, ठीक है। अब एक एंगल एक्स डिग्री का है यहाँ पे, तो बाकी कितने एंगल बचे यहाँ पे, तीन एंगल और, तो वो भी एक्स एक्स के ही होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस तरह से ले लेता हूँ, आप इस तरह से एक फिगर भी बना सकते हो इसकी। यहाँ पे एक quadrilateral होगा कोई भी, तो ये एंगल कितने का है, एक्स, ये एक्स का, जब हमने एक लेट एक्स किया तो बाकी के भी एक्स एक्स होंगे, ठीक है। इन सभी को क्या कर लेंगे हम, ऐड कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया है और इन सब का जो मेजरमेंट होता है वो होता है 360 डिग्री। रीजन इसका ये होता है angle sum property of quadrilateral, ठीक है। इनको प्लस कर लेते हैं तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, सबको ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा four x it is equal to three hundred sixty degree, ठीक है। तो एक्स की जो वैल्यू वो कितनी आ जाएगी, 360 डिग्री डिवाइड बाई फोर, फोर से डिवाइड कर लेते हैं तो ये जाएगा कितने पे, x it is equal to 90 degree, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे जो उस quadrilateral का हर एक एंगल है उसका मेजरमेंट होगा 90।